नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का TheBooksClub में स्वागत है। मित्रों, आज हम वर्ष 2017 से 2019 में स्थलों शहरों के परिवर्तित नाम से रिलेटेड 33 महत्वपूर्ण बिंदुओं पर बात करेंगे जो वेरी इंपॉर्टेंट है आने वाले एग्जाम के लिए। और मित्रों, जो लोग नए हैं इस चैनल पर वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे और शेयर और लाइक और कमेंट जरूर करिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन क्या है? पहला है हबीबगंज रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो इसका सही आंसर होगा Atal Bihari Vajpayee railway station. Habib Habibganj railway station का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? अटल बिहारी वाजपेयी रेलवे स्टेशन। दूसरा है फिरोज शाह कोटला स्टेडियम का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? अरुण जेटली स्टेडियम। दूसरा क्वेश्चन क्या है? फिरोज शाह कोट-, कोटला स्टेडियम का नाम बदल क्या कर दिया गया है? Arun Jaitley stadium. Next question देख लेते हैं, भोपाल मेट्रो रेल का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो राजा भोज कर दिया गया है। चौथा देख लेते हैं, बोगीबील पुल का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो अटल सेतु कर दिया गया है। वेरी इंपॉर्टेंट है मित्रों। अगला देख लेते हैं, नया रायपुर का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? अटल नगर कर दिया गया है। नया रायपुर का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? अटल नगर कर दिया गया है। रोहतांग सुरंग जो हिमाचल प्रदेश में है, इसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? अटल सुरंग कर दिया गया है। रोहतांग सुरंग हिमाचल प्रदेश में है, इसका नाम बदल क्या कर दिया गया है? अटल सुरंग। नेक्स्ट देख लेते हैं, बुंदेलखंड एक्सप्रेस वे का नाम बदल कर क्या कर दिया गया है? अटल पथ कर दिया गया है। बुंदेलखंड एक्सप्रेस वे का नाम बदल क्या कर दिया गया है? अटल पथ कर दिया गया है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, हजरतगंज चौराहा लखनऊ में है, इसका नाम बदल क्या कर दिया गया है? अटल चौक कर दिया गया है। हजरतगंज चौराहा उत्तर प्रदेश के जो एग्जाम होने वाले हैं उसके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। हजरतगंज चौराहे का नाम बदल क्या कर दिया गया है? अटल चौक कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, देवधर हवाई अड्डा ये प्रस्तावित है, इसका नाम बदल क्या हो जाएगा? अटल बिहारी वाजपेयी हवाई अड्डा। देवधर हवाई अड्डा जो है प्रस्तावित है, इसका नाम बदल क्या हो जाएगा? अटल बिहारी वाजपेयी हवाई अड्डा। अगला, अलीगढ़ का नाम बदल क्या कर दिया गया है? हरिगढ़ कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला, अहमदाबाद का नाम बदल कर क्या कर दिया गया है? कर्णावती। अहमदाबाद का नाम बदल कर क्या कर दिया गया है? कर्णावती। शिमला का नाम बदल कर क्या कर दिया गया है? श्यामला। शिमला का नाम बदल कर क्या कर दिया है? श्यामला। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, साहिबगंज हार्बर, तो इसका नाम बदल कर क्या कर दिया गया? अटल बिहारी वाजपेयी हार्बर।
साहिबगंज हार्बर का नाम बदल क्या कर दिया गया? अटल बिहारी वाजपेयी हार्बर। अगरतला हवाई अड्डा का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? महाराजा वीर विक्रम हवाई अड्डा। अगरतला हवाई अड्डा का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? महाराजा वीर विक्रम हवाई अड्डा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? छत्रपति शिवाजी एयरपोर्ट का नाम बदल क्या कर दिया गया? वेरी इंपॉर्टेंट है, तो इसका नाम छत्रपति शिवाजी महाराज इंटरनेशनल एयरपोर्ट कर दिया गया है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। कांडला बंदरगाह का नाम बदल क्या कर दिया गया है? दीनदयाल बंदरगाह। छत्रपति शिवाजी एयरपोर्ट का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? छत्रपति शिवाजी महाराज इंटरनेशनल एयरपोर्ट। और कांडला बंदरगाह का नाम बदल क्या कर दिया गया है? दीनदयाल बंदरगाह। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला है साबरमती घाट का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? अटल घाट कर दिया गया है। साबरमती घाट का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? अटल घाट। भामाशाह स्वास्थ्य बीमा योजना का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? भामाशाह सुरक्षा कवच। भामाशाह स्वास्थ्य बीमा योजना का नाम बदल कर कर दिया गया भामाशाह सुरक्षा कवच। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? मुगल सराय रेलवे स्टेशन का नाम बदल कर क्या कर दिया गया है? पंडित दीनदयाल उपाध्याय रेलवे स्टेशन। ये भी वेरी इंपॉर्टेंट है। अगला है मुगल सराय रेलवे स्टेशन का नाम बदल कर क्या कर दिया गया? Pandit Deendayal Upadhyay railway station. Next क्या है? बल्लभ बल्लभगढ़ मेट्रो स्टेशन का क्या नाम बदल कर कर दिया गया है? Amar Shaheed Raja Nahar Singh metro station. Ballabhgarh metro station का नाम बदल क्या कर दिया गया? Amar Shaheed Raja Nahar Singh metro station. Next देख लेते हैं क्वेश्चन क्या है। गोरखपुर हवाई अड्डे का नाम बदल कर क्या कर दिया गया है? महायोगी गोरखनाथ हवाई अड्डा। गोरखपुर हवाई अड्डे का नाम बदलकर महायोगी गोरखनाथ हवाई अड्डा। अगला बाईसवां, मियों का बाड़ा गांव बारबर राजस्थान का नाम बदलकर कर दिया गया है महेश नगर। मियों का बाड़ा गांव बरमर राजस्थान के इस नाम को क्या कर दिया गया है? महेश नगर कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। इलाहाबाद का नाम बदल क्या कर दिया गया है? प्रयागराज कर दिया गया है। और फैजाबाद का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? अयोध्या कर दिया गया। वेरी इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। गुड़गांव का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? गुरुग्राम कर दिया गया। गुड़गांव का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? गुरुग्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। झारसुगुंडा हवाई अड्डा उड़ीसा का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? वीर सुरेंद्र साई हवाई अड्डा। झारसुगुंडा हवाई अड्डा उड़ीसा का नाम बदल क्या कर दिया गया है? वीर सुरेंद्र साई हवाई अड्डा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
व्हीलर द्वीप का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप। व्हीलर द्वीप का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप। अगला एक एकाना इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? Atal Bihari Vajpayee stadium. Ekana international cricket stadium का नाम बदल क्या कर दिया गया है? अटल बिहारी वाजपेयी स्टेडियम। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, हैवलॉक द्वीप का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? स्वराज द्वीप। हैवलॉक द्वीप का नाम बदल कर क्या कर दिया गया है? स्वराज द्वीप। नील द्वीप का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? शहीद द्वीप। नील द्वीप का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? शहीद द्वीप। अगला देख लेते हैं, रॉस द्वीप का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? सुभाष चंद्र बोस द्वीप। रॉस द्वीप का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? नेताजी सुभाष चंद्र बोस। दूरसंचार आयोग का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? डिजिटल संचार आयोग। दूरसंचार आयोग का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? डिजिटल संचार आयोग। लास्ट क्वेश्चन है, चेन्नई सेंट्रल का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? Puratchi Thalaivar doctor M G R central. Chennai central का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? Puratchi Thalaivar doctor M G R central. तो मित्रों ये 33 वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट थे जो आने वाले एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण थे। चलिए जल्दी से एक बार रिवीजन कर लेते हैं, और अगर आपने अभी तक इसको जो है लाइक शेयर कमेंट और शेयर नहीं किया तो प्लीज़ ज़रूर कर दीजिए। चलिए एक बार रिवीजन कर लेते हैं। हबीबगंज रेलवे स्टेशन का नाम बदल कर क्या कर दिया गया है? Atal Bihari Vajpayee railway station. Feroz Shah Kotla stadium का नाम बदल कर कर दिया गया है अरुण जेटली स्टेडियम। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, भोपाल मेट्रो रेल का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? Raja Bhoj metro rail. Bogibeel पुल का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? अटल सेतु। अगला नेक्स्ट देख लेते हैं, नया रायपुर का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? अटल नगर। फिर रोहतांग सुरंग हिमाचल प्रदेश में इसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? अटल सुरंग। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है? बुंदेलखंड एक्सप्रेस वे का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? अटल पथ। हजरतगंज चौराहा का नाम बदलकर कर दिया गया अटल चौक। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है? देवधर हवाई अड्डा प्रस्तावित है, इसका नाम बदलकर क्या हो जाएगा? अटल बिहारी वाजपेयी हवाई अड्डा। अलीगढ़ का नाम बदलकर हरिगढ़ कर दिया गया है। नेक्स्ट देख लेते हैं, अहमदाबाद का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? कर्णावती। शिमला का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? श्यामला। नेक्स्ट देख लेते हैं, अगला पॉइंट देख लेते हैं, साहिबगंज हार्बर का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? अटल बिहारी वाजपेयी हार्बर।
अगरतला हवाई अड्डा का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? महाराज वीर विक्रम हवाई अड्डा। नेक्स्ट बीजू नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। छत्रपति शिवाजी एयरपोर्ट का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? Chhatrapati Shivaji Maharaj international airport. Next Kandla बंदरगाह का नाम बदलकर क्या हो गया? दीनदयाल बंदरगाह। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? साबरमती घाट का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? अटल घाट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भामाशाह स्वास्थ्य बीमा योजना का नाम बदलकर कर दिया गया है भामाशाह सुरक्षा कवच। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, मुगल सराय रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? Pandit Deendayal Upadhyay railway station. Next है, बल्लभगढ़ मेट्रो स्टेशन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? Amar Shaheed Raja Nahar Singh metro station. Next देख लेते हैं, गोरखपुर हवाई अड्डे का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? महायोगी गोरखनाथ हवाई अड्डा। मियो का बड़ा गांव बारमर राजस्थान का नाम बदलकर कर दिया गया महेश नगर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, इलाहाबाद का नाम बदलकर कर दिया गया प्रयागराज और फैजाबाद का नाम बदलकर कर दिया गया अयोध्या। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, गुड़गांव का नाम बदलकर कर दिया गया है गुरुग्राम। नेक्स्ट है झार झारसुगुंडा हवाई अड्डा उड़ीसा का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? वीर सुरेंद्र साई हवाई अड्डा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, व्हीलर द्वीप का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप। एकाना इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? Atal Bihari Vajpayee stadium. Next question देख लेते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है? हैवलॉक द्वीप का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? स्वराज द्वीप। अगला क्वेश्चन है, नील द्वीप का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? शहीद द्वीप। नेक्स्ट देख लेते हैं, रॉस द्वीप का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? सुभाष चंद्र, नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप। नेक्स्ट देख लेते हैं, दूरसंचार आयोग का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? डिजिटल संचार आयोग। और चेन्नई सेंट्रल का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? Puratchi Thalaivar doctor M G R central. मित्रों मित्रों ये तैंतीस महत्वपूर्ण पॉइंट थे जिन पर हम लोगों ने चर्चा की। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।